नमस्ते, मैं हूं सुष्मिता और आज हम इतनी सी बात करेंगे Shyness के बारे में। Shyness मतलब संकोच। शाय इंसान वो होते हैं जो खुद से किसी बातचीत को शुरू नहीं करते, वो खुद से जवाब भी नहीं देना चाहेंगे, हिचकिचाते हुए कुछ ना कुछ जवाब देंगे जिसकी वजह से उनका मजाक बन के रह जाता है, लोग उन पे हंसते हैं और इसीलिए इसी हिचकिचाहट की वजह से वो और कुछ बोलना ही नहीं चाहते। वो सब चीज़ों को अवॉइड करते हैं, ग्रुप्स को अवॉइड करते हैं, लेकिन वो इंट्रोवर्ट्स जैसे नहीं हैं जो अपने खुशी से, पसंद से चुप बैठते हैं। ये चाहते हैं कि किसी से बात करें, लेकिन शाय होते हैं, कुछ बोलने से डरते हैं। अब ये Shyness पैदा कैसे होता है उनके अंदर? जैसे हम पैदा होते हैं हमारे अंदर तो Shyness नहीं होती, तो फिर बाद में हाँ, जैसे जैसे हम समझदार बनते जाते हैं, लोगों के साथ जुड़ते जाते हैं, उस टाइम पर कहीं ना कहीं आपके फ्रेंड्स या आपके रिलेटिव्स या फिर आपके टीचर्स, कोई तो आपके ऊपर किसी छोटी सी चीज़ के लिए हंसा होगा या किसी ने आपका मजाक बना लिया होगा। कभी ना कभी छोटा सा इंसिडेंट होगा कोई, ऐसे छोटे-छोटे इंसिडेंट्स को मिला मिला के वो हमारे दिमाग के अंदर भरता गया और आपको लगा कि अगर मैं मुंह खोलूंगा तो मैं गलत ही बोलूँगा, तो उससे अच्छा है कि मुंह बंद रखो, कुछ बोलो ही नहीं। लेकिन आपको लगता है कि शाय रह के आप आगे बढ़ सकते हैं ज़िंदगी में? नहीं, confident लोग आपसे आगे बढ़ते जाएंगे, बढ़ते जाएंगे आपके सामने और आप कुछ नहीं कर पाएंगे। तो अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना हो तो Shyness को आपको हटाना ही पड़ेगा। अब इसके लिए मैं आज कुछ पॉइंट्स आपको बताने वाली हूँ। ये पॉइंट्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे आपकी Shyness को हटाने में। बता तो मैं सकती हूँ पर करना आपको है। तो पहला पॉइंट ये है कि अब जैसे मैंने आपको बताया कि Shyness आप लोगों ने खुद ने अपने अंदर बनाया हुआ है, तो इसको आप खुद ही मिटा सकते हैं। सबसे अच्छी बात है, इजी हो गया ना। तो खुद ही सोचने लगिए कि मैं शाई नहीं हूँ और मैं आगे से बहुत ज़्यादा confident बनने वाली हूँ। और ये सोच ही आपकी शुरुआत है। अपने माइंड को समझाइए, उसी तरफ काम कीजिए। और आगे मैं और पॉइंट्स बताती हूँ आपको। जैसे दूसरा पॉइंट ये है कि जो परफेक्शनिस्ट हैं, जो खुद को बताते हैं कि हम परफेक्ट हैं, अरे तुम्हें क्या आता है, मुझे आता है सब कुछ, मुझे पूछो, कभी मत पूछो, क्योंकि ये लोग सिर्फ बताने के लिए परफेक्शनिस्ट हैं, ये लोग आपको हराना चाहते हैं। बिल्कुल भी मत सुनिए, आप अपने दिल की सुनिए, मन की सुनिए और आगे बढ़िए। इनसे बहुत ज़्यादा दूर रहिए क्योंकि ये लोग आपको मिसगाइड करेंगे और ये दिखाएंगे कि आप परफेक्ट बिल्कुल नहीं हैं।
ये आपके दिल से बिल्कुल आप निकाल दीजिए कि दूसरे लोग क्या सोचेंगे, वो मुझ पे हंसेगा, वो मेरा मजाक उड़ाएगा, वो ये करेगा, वो वो करेगा। रहने दीजिए, करने दीजिए जिसको जो करना है, लेकिन आप अपने ऊपर ध्यान दीजिए। आपको आगे बढ़ना है, वो हंसने वाला हंस के आगे बढ़ जाएगा, आप वही के वही रह जाएँगे। इसलिए सूझबूझ से काम लीजिए और सीखिए, खुद सीखिए कि कैसे confident बनेंगे। आप खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं, जैसे आप एक मिरर में देख के प्रैक्टिस कर सकते हैं। पता है, मिरर में देखने के बाद भी बहुत बुरा हाल होता है बात करने में, लेकिन अगर आप इसमें भी माहिर हुए तो भी बहुत अच्छी बात है, आप बहुत अच्छे से आगे बढ़ रहे हैं। अब जाके ऐसे एक फ्रेंड को ढूंढिए जो आपकी बातों को बहुत अच्छे से सुन पाएगा। आप चाहे उससे कुछ भी बोले, वो आपका मजाक नहीं उड़ाएगा। ऐसा किसी फ्रेंड को आपको ज़रूर ढूंढना चाहिए, इससे आपका confidence और भी बढ़ेगा। और आप कोशिश करें कि उससे आप हमेशा बात करते रहे, जो आपके मन में आए उससे बोलते रहे, ताकि आपके बोलने का जो हैबिट है वो ज़्यादा हो जाए। आप फोकस कीजिए कि आप किस चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं। अगर आपका ध्यान यहाँ वहाँ भटकेगा तो फिर आपको वो confidence नहीं मिलेगा बात करने में। और ऐसे लोगों को देखिए जिनसे आप सीखना चाहते हैं। जैसे आपको कोई एक इंसान अच्छा लग रहा हो, उसकी बातें अच्छी लग रही हो, आप उसे बहुत क्लोजली देखिए कि वो कैसे बात करता है, वो आ, आ, किसी सिचुएशन को कैसे हैंडल करता है। ये देख के आप बिल्कुल अच्छे से सीख सकते हैं कि मिमिक कर सकते हैं उनको, आपकी बातों में उनके वे ऑफ टॉकिंग को आप ला सकते हैं। ये आपके लिए और भी इजी होगा। अब एक मैं आपको फ़नी सा पॉइंट बताती हूँ, शायद ये आपके काम आए। आ, आप जब सब्जी मंडी जाते हैं, वहाँ के भैया से आप बात कर सकते हैं कि भैया आप कैसे हो। आ, ऐसे नहीं कि सिर्फ आपने सब्जी के रेट पूछ लिए और आगे जैसे आप हर बार करते हो, बस उस भैया से हाल चाल पूछिए, बात शुरू कीजिए, शुरुआत कीजिए। बस वहाँ से बात करके बाहर निकलिए और रास्ते में जाते जाते कोई खड़ा होगा तो उनसे पूछ लीजिए, क्या घर का पता मत पूछिएगा <laughs> वो सोचेंगे कि सब्जी लेने गए और घर का पता भूल गए। नहीं, पूछ लेना कि टाइम कितना हुआ भैया। अगर आप ऐसी छोटी छोटी चीज़ों से शुरुआत करेंगे तो आपके मन का डर ख़त्म होने लगेगा। धीरे धीरे आपको confidence आने लगेगा। आप स्ट्रेंजर से ज़्यादा बात करने लगेंगे, आप स्ट्रेंजर्स के ग्रुप में अच्छे से बात करने लगेंगे, उसके बाद आप पहचान वाले लोगों के साथ ज़्यादा बात करने लगेंगे। तो ऐसे करते करते आप confident हो जाएँगे हंड्रेड परसेंट। और इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? प्रैक्टिस। वो तो हर चीज़ में चाहिए, तो प्रैक्टिस तो करनी ही है। कल से करेंगे? बिल्कुल नहीं, आज से करेंगे। और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट चल रहा है। अगर आप शाय बन के बैठे रहेंगे, confident लोग आगे निकल जाएँगे और आपके हाथ कुछ नहीं लगेगा। इसलिए आपके लिए, खुद के लिए बदलिए। और अगर आप किसी और को शाय देखें कहीं पे तो ज़रूर ये सारे tips उन्हें दें और उनकी मदद करें ताकि वो भी आगे बढ़े।
Thank you for watching my video. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you, bye, stay happy, healthy and safe.